मैं आपका पूरा नाम जान सकती हूं मैं आप कहां रहते हैं डली में वेस्ट पर टेल लगर डली कितने साल का है आपका बच्चा आप क्या देख रहे थे अपने बच्चे के लिए मैं में स्कूल जहां पर सब कुछ हो स्पोर्ट्स का हो जहां पर टीचिंग लेवल अच्छा हो टीचर्स का और जहां पर क्लास में बच्चे अट-लीट थी त्री और यह अप लेकिन हर स्कूल में फॉपलेशन फिफ्टी त्री बच्चे हैं इसकी वजह से फॉट्टी मिनट का एक पीरड होता है जहां पर एक टीचर एक बच्चे को एक मिनट नहीं दे सकता है यह जह जो में और कोई मुझे प्रॉबलम लगी तीचर्स आर वेरी हार्ड वर्किंग सब कुछ अच्छा है लेकिन जो जो 53 बच्चे हैं इसकी वजह से बच्चों को टीचर्स का थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता है बाकी जो बढ़न नहीं थोड़ा सब पर देखना पड़ता है अगर थोड़ा सब कम होंगे बच्चे तो ज्याद अच्छा होगा अधर्वाइस और जो है में मुझे अच्छी लगी यदे काउंसल काउंसलिंग जो एंगी बहुत अच्छी है इवन अगर केसमें बच्चा अगर थोड़ा प्रॉबलम कर रहा है जैसे बच्चा थोड़ा अगरो ने चाहिए कौन से स्कूल सापने कंसिजर किये थे अपने मुच्चे के लिए एक तो किये था बालवहरती, सल्वान, सल्वान ओंटेंशरी और वीवेक सुमेत, मानफस थलिये यह हमने किये थे यह इज़ा है इपने स्कूल अपने फाइनली चुन और क्यों माम? यह मेरे चीज़ मिली जो मुझे चाहिए था एक्सेप्ट था फिफ्टी थी बच्चे कैसा एक्सपिरिंस रहा मैम आपका फेट अच्छी लगी है उसकूल के बारे में उनो एक्रह उनो अच्छी बच्ची है उन्न आपका आपका बच्चा है मेरे बच्ची हीज थी करो Faith Academy School के साथ कुछ ऐसा जहां improvement की जरूरत हो आपके हिसाप से? मैं वही बता रही हूँ ना कि टीचर्स को भी जो टीचर्स का main जो time है ना बच्चों को proper नहीं मिल पाता है टीचर्स का only teach मतलब एक मिनिट अगर एक बच्चे को चाहिए या कुछ है वो नहीं मिल पाता है तो 40 मिनिट का पिरेड में बता रहे हूँ 53 बच्चे हैं तो टीचर्स को name देपाते हैं Faith Academy School को आप दूसरे parents को recommend करना कितना पसंद करेंगे 1 to 5 के scale में? school की पढ़ाई में कोई problem नहीं है कुछ नहीं है तो मैं तो सब को बोलूँगी कि देखो को 1 to 5 के scale में आप 1 का मतलब least recommendation 5 का मीन मतलब highly recommendation तो कितने marks देना चाहेंगे? Thank you, thank you so much ma'am